मंगलवार 19 सितंबर 2023 को गणेश चतुर्थी के शुभ अवसर पर भारत अपने नए संसद भवन में प्रवेश कर चुका है और इस नए संसद भवन के बनने के साथ ही, इसके उद्घाटन के साथ ही पुराने संसद भवन का नाम भी अब बदलकर संविधान सदन रखा गया है। संविधान सदन के नाम का सुझाव राज्यसभा उपसभापति जगदीप धनखड़ व लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को पीएम नरेंद्र मोदी ने ये नाम रखने का सुझाव दिया था। इस वीडियो के आगे हम दो पार्ट में विभाजित करके जानकारी प्राप्त करने जा रहे हैं। पहले पार्ट में नई संसद भवन की कुछ प्रमुख जानकारी और दूसरे पार्ट में हम पढ़ेंगे भारतीय संसद भवन जो इससे पहले थी, यानी पुरानी संसद भवन, उसकी मुख्य मुख्य जानकारियों के बारे में। तो चर्चा शुरू करते हैं नई संसद भवन के साथ। नई संसद भवन की कुल क्षमता है एक हज़ार दो सौ बहत्तर सांसदों की, जिसमें लोकसभा के आठ सौ अट्ठासी सांसद इसमें बैठ सकते हैं और राज्य राज्यसभा के तीन सौ चौरासी सांसदों के लिए ये बनाई गई है। इस नई संसद भवन का शिलान्यास 2020 में सेंट्रल विस्टा परियोजना का हिस्सा रही इस नए संसद भवन का शिलान्यास होता है 2020 में। नई संसद भवन के आर्किटेक्ट का नाम है बिमल पटेल। इस नए संसद भवन का क्षेत्रफल है चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर। इस संसद भवन के निर्माण में कुल अवधि जो लगी है वह है उनतीस माह। नई संसद भवन में प्रवेश द्वार की संख्या छः है और इसकी लागत करीब 1200 करोड़ रुपए आई है। नई संसद को बनाया है टाटा ग्रुप की टाटा प्रोजेक्ट्स ने, जिसे 2020 में इसके लिए आठ सौ इकसठ दशमलव नौ करोड़ रुपए का ठेका मिला था। टाटा प्रोजेक्ट्स ने नई संसद का कंस्ट्रक्शन किया है, मगर इसके आर्किटेक्ट हैं बिमल पटेल। बताते चलें, Bimal Patel H C P design planning and management के डायरेक्टर हैं। अब हम दूसरे पार्ट में जानते हैं पुरानी संसद भवन के प्रमुख तथ्यों के बारे में। जैसा कि हम सब जानते हैं, ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता थी 1911 तक। कलकत्ता, जिसको अब हम कोलकाता के नाम से जानते हैं, अंग्रेज़ों ने कलकत्ता से दिल्ली में राजधानी को स्थानांतरित किया था 1911 में। राजधानी स्थानांतरित करने के बाद अंग्रेज़ों द्वारा ही हमारी जो पुरानी संसद है, जिसको अब संविधान सदन के नाम से हम जान जानेंगे आगे जाकर, इसका निर्माण करवाया था। यह 144 खंभों पर बनी हुई है।
अंग्रेज़ों ने इस वृत्ताकार भवन का निर्माण करवाया था। इस भवन का उद्घाटन हुआ था वाइसराय लॉर्ड इरविन के द्वारा और उस समय इसका नाम रखा गया था हाउस ऑफ पार्लियामेंट। इसे उद्घाटन से पहले जब इसका शिलान्यास हुआ था, वह वर्ष था 1921। इस तरह से 1921 से लेकर 1927 तक करीब छः साल लगे थे हमारे इस ऐतिहासिक भवन के निर्माण में। पुरानी संसद भवन में कुल 12 प्रवेश द्वार थे। नई संसद भवन में छः प्रवेश द्वार ही हैं। पुरानी संसद भवन का शिलान्यास 1921 में ड्यूक ऑफ कनॉट ने किया था 12 फरवरी 1921 को। और इस पुरानी संसद भवन के आर्किटेक्ट थे सर एडविन लुटियन और हर्बर्ट बेकर। करीब तिरासी लाख रुपए का खर्चा उस ज़माने में इस भवन के निर्माण में आया था। उन्नीस सौ सत्ताईस में तो इस भवन का उद्घाटन हुआ और कुछ समय बाद में ही हमारे देश के महान क्रांतिकारी भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने बहरे अंग्रेज़ों के सामने खाली स्थान पर बम फेंका था। उसका साक्षी ये भवन रहा था। आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस का दिन था वह। और इसी संसद भवन में नेहरू जी ने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मध्य रात्रि में भाषण दिया था, जिसको हम नियति से साक्षात्कार नाम से जानते हैं। पुरानी संसद भवन का कुल क्षेत्रफल चौबीस हज़ार दो सौ इक्यासी वर्ग मीटर है। नई संसद भवन का क्षेत्रफल चौंसठ हज़ार पाँच सौ वर्ग मीटर है। पुरानी संसद भवन में लोकसभा के 543 सांसदों के बैठने के लिए जगह बनी हुई थी और राज्यसभा के ढाई सौ सांसद इसमें बैठ सकते थे, इतनी इसकी क्षमता थी। पुरानी संसद भवन में सबसे लंबे समय तक जिनका कार्यकाल रहा उनका नाम था इंद्रजीत गुप्ता, तैंतालीस वर्ष तक। और सबसे कम उम्र की सांसद रही है चंद्रमणि मुर्मू। नई संसद में लोकतंत्र की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही महिला आरक्षण विधेयक लोकसभा में पेश किया गया है। यह नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से पेश हुआ है। संविधान के 128वें संशोधन में लोकसभा और विधानसभाओं में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान है। तो नई संसद भवन के उद्घाटन के साथ ही महिलाओं को भी 33 प्रतिशत आरक्षण विधानसभाओं में और लोकसभा में मिलेगा। मुझे पूर्ण विश्वास है आपको वीडियो में दी गई जानकारी अवश्य पसंद आई होगी। आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो लाइक अवश्य करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें और ऑल सेलेक्ट करके रखें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।